जो 44 कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स का वो 144 है, तो आपको बताना है कि लार्जेस्ट नंबर क्या होगा, 187। ऐसे करोगे तो बहुत आसानी से निकलेगा। समझाता हूँ मैंने किया क्या है, कैसे 187 इतना जल्दी मार्क कर दिया, जादू नहीं है, बहुत आसान है। देखिए जब भी इस तरह के सवाल आएंगे कि 44 कंसेक्यूटिव नंबर्स हैं, उनका एवरेज कुछ भी दिया हुआ है, कंसेक्यूटिव ऑड नंबर की बात कर रहे हैं, शुरुआत करो जो आप जानते हो। कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स में आप एक से जो शुरू होता है, फर्स्ट 44 ऑड नंबर्स के बारे में सोचो। जो फर्स्ट 44 ऑड नंबर होगा उसमें जो लास्ट नंबर होगा वो कितना होगा, वो आपका 87 होगा। कैसे? जब भी कभी ऑड नंबर निकालना हो, फोर्टी फोर्थ ऑड नंबर फर्स्ट, आप ना फोर्टी फोर्थ इवन नंबर निकालो और एक माइनस कर दो, क्योंकि पहला पॉजिटिव इवन नंबर 2 होता है, वो कैसे आता है 2 इंटू वन। दूसरा पॉजिटिव इवन नंबर क्या होता है 2 इंटू टू। तीसरा पॉजिटिव इवन नंबर क्या है 2 इंटू थ्री। तो अगर मुझे फोर्टी फोर्थ ऑड नंबर निकालना है तो मैं पहले फोर्टी फोर्थ इवन नंबर निकालूंगा, जो मिलेगा मुझे 44 टाइम्स 2 करके 88, एक कम करूंगा मुझे ऑड नंबर मिल जाएगा 87। और एक बात अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो कोई बात नहीं। देखो यहां पर क्या है कि जब भी मैं आपको ऑड नंबर्स की बात करूं, मैं कहूं फर्स्ट 44 ऑड नंबर्स का एवरेज बता दो, तो वो 44 ही होता है। फर्स्ट 86 ऑड नंबर्स का एवरेज बता दो तो वो 86 ही होता है। ठीक है, नहीं भी पता है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि पहला नंबर लिख लिया, आखिरी नंबर लिख लिया, तो इसका एवरेज जो है first plus last by two होता है, 44 आ जाएगा। यहाँ एवरेज 144 दिया है, ये 144 एवरेज कैसे आएगा? आप ना सारे नंबर्स को 100-100 बढ़ा दो, सारे नंबर को 100-100 बढ़ाओगे तो सारे नंबर कंसेक्यूटिव ही रहेंगे और एवरेज 144 हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, आखिरी नंबर क्या है 100 प्लस 87, 187। प्रोसेस क्या है समझ गए आप? कभी भी लार्जेस्ट नंबर पूछ रहा है, पहला पहला odd number last odd number लिखिए, एवरेज को एवरेज से कंपेयर करिए और उतना ही बढ़ा दो, आंसर आ गया। लॉजिकली समझना, रटना मत, रट लोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, समझ के जाओगे तो कुछ और सवाल भी कर पाओगे इससे रिलेटेड, ठीक है।